Hello viewers, welcome to my YouTube channel. मैं हूं आपका दोस्त Narendra Agarwal. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको तिल चौथ की कहानी बताने जा रहे हैं। तिल चौथ क्या है, तिल चौथ की कहानी क्या है। Til chauth ki kahani तिल चौथ के व्रत के समय कही और सुनाई जाती है। और तिल चौथ का व्रत माघ कृष्ण पक्ष की चतुर्थी के दिन किया जाता है। तो आज इस वीडियो में हम आपको तिल चौथ की कहानी शेयर करने जा रहे हैं। तो पहले आपको बताते हैं कि तिल चौथ क्यों मनाया जाता है। प्राचीन मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री गणेश ने इस दिन देवताओं का संकट दूर किया था, इसलिए इसे संकट चौथ भी कहा जाता है। तो इस दिन गणेश जी ने देवताओं का संकट दूर किया था और तब उनके पिता देवों के देव महादेव ने उन्हें आशीर्वाद देकर कहा कि जो भी व्यक्ति इस व्रत को करेगा उसके सभी संकट अवश्य दूर होंगे। तिल चौथ को माही चौथ, संकट चौथ और तिलकुट्टा चौथ भी कहा जाता है, यानी तिल चौथ भी कहा जाता है, तिलकुट्टा चौथ भी कहा जाता है। तो इस दिन महिलाएं व्रत रखती है। तिल, गुड़ और 5 गेहूं के आंखें हाथ में लिए जाते हैं और फिर चांद उगने पर अर्घ्य देकर ये सारी सामग्री चांद को अर्पित की जाती है, कहानी सुनी जाती है। उसके बाद ही व्रत पूरा माना जाता है और उसके बाद चांद के दर्शन करने के बाद ही भोजन ग्रहण किया जाता है। तो इस व्रत को संपूर्ण करने के लिए क्या कहानी कही जाती है वह भी आज इस वीडियो में हम आपको शेयर करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं उस कहानी को। काफ़ी पुरानी बात है, एक शहर में दो भाई रहा करते थे और उनकी पत्नियां भी साथ में रहा करती थी, यानी कि देवरानी और जेठानी साथ में रहा करती थी। देवरानी काफ़ी गरीब थी और जेठानी काफ़ी अमीर थी। लेकिन दोस्तों, देवरानी जो थी वो गणेश जी की परम भक्त थी। देवरानी यानी छोटे भाई की पत्नी, छोटे भाई की जो पत्नी थी, दो भाई थे तो छोटा बड़ा, जो छोटे वाला भाई था, छोटे वाला जो लड़का था, उसकी पत्नी देवरानी काफ़ी गरीबी से इनके दिन बीत रहे थे और ये गणेश जी के परम भक्त थे। देवरानी का पति जंगल से लकड़ी काटकर बेचा करता था और उसी से उनके घर का गुजारा हुआ करता था। लेकिन बात यहीं ख़त्म नहीं होती है, क्योंकि देवरानी का पति अक्सर बीमार रहा करता था तो उनकी दुर्दशा और अधिक ज़्यादा खराब थी। देवरानी जेठानी के घर का सारा कार्य किया करती थी और बदले में जेठानी उसे बचा हुआ खाना, झूठा खाना, पुराने कपड़े इत्यादि उसको दे दिया करती थी और इसी से देवरानी का परिवार चल रहा था। समय निकलता गया। माघ महीने में देवरानी ने तिल चौथ का व्रत किया। 5 रुपये का तिल व गुड़ लाकर उसने तिलकुट्टा बनाया।
पूजा करके तिल चौथ की कथा उसने सुनी और तिलकुट्टा छींके में रख दिया। सोचा कि चांद उगने पर पहले तिलकुट्टा और उसके बाद ही कुछ खाएगी। कथा सुनाई गई। कथा सुनकर वह जेठानी के यहाँ चली गई और उसने वहां जेठानी के यहाँ खाना बना लिया, क्योंकि वो वहां कार्य करती थी, खाना बनाने जाया करती थी। खाना बनाकर जेठानी के बच्चों से उसने कहा, देवरानी ने, कि खाना खा लो। तो जेठानी के बच्चे बोले कि नहीं, माँ ने व्रत किया है और माँ भूखी है, जब तक माँ खाना नहीं खाएगी तब तक हम भी खाना नहीं खाएंगे। तो देवरानी ने अपने जेठ जी से कहा कि आप खाना खा लीजिए भाई साहब। तो जेठ जी ने जवाब दिया कि नहीं नहीं, मैं अकेला खाना नहीं खाऊंगा, जब चांद निकलेगा तब सभी साथ खाएंगे, तभी मैं खाऊंगा। तो जेठानी ने उसे कहा कि आज तो किसी को भी अभी तक खाना नसीब नहीं हुआ, किसी ने भी खाना नहीं खाया है, तो मैं तुम्हें कैसे दूं। अब उसे चूंकि व्रत खोलना था तो वो भी उदास सी हो गई, लेकिन अब कर क्या सकते थे। तो जेठानी ने उसे कहा कि तुम सवेरे ही बचा हुआ खाना ले जाना, जो खाना बचता था सभी को खिलाने के बाद वही उनके नसीब में आता था। तो ठीक है साहब, देवरानी खाली हाथ ही चली आई अपने घर पर। देवरानी के घर पर पति और उसके बच्चे सब आस लगाए बैठे थे कि आज तो त्योहार का दिन है, इसलिए कुछ पकवान आदि खाने को मिलेगा, जेठानी के घर से कुछ तो पकवान आएगा ही आएगा। परंतु बच्चों को क्या पता था कि आज तो रोटी भी नसीब नहीं होने वाली है। देवरानी खाली हाथ घर चली आई। उसे खाली हाथ देखकर पति को बहुत गुस्सा आया। पहले तो बीमार और बीमारी में व्यक्ति चिड़चिड़ा हो जाया करता है, तो उसके पति को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। सारा दिन काम करके भी दो रोटी नहीं ला सकती तो काम क्यों करती हो। पति ने गुस्से में आकर अपनी पति को कपड़े धोने वाले, धोने से धोवन जो डंडा होता है कपड़े, उससे उसे मारने लगा। धोवन हाथ से छूटा तो उसे पाटे से मारने लगा, जो हाथ में आया उससे मारने लगा। अब बेचारी देवरानी क्या करती, सुबह से भूखी प्यासी, व्रत करी हुई, काम भी करी हुई, काम करके आई, जोर जोर से रोने लगी, गणेश जी को याद करने लगी। गणेश जी को याद करते हुए पानी पिया और सो गई, क्योंकि बस अब तो पानी ही नसीब में था। उस दिन गणेश जी देवरानी के सपने में आए और उसे कहने लगे, धोने मारी पाटे मारी सो रही है या जाग रही है। यानी कि धोने से मार खाई हुई, पाटे से मार खाई हुई देवी, तुम सो रही हो या जाग रही हो। तो देवरानी गणेश जी से बोली, कुछ तो सो रही हूं और कुछ जाग रही हूं। गणेश जी बोले, भूख लगी है, कुछ खाने को दे।
मैं भूखा हूं। तो देवरानी बोली, अब क्या दूं तुम्हें, मेरे घर में तो अन्न का एक दाना भी नहीं है। जेठानी बचा खुचा खाना दिया करती थी, पर वो आज हमें मिला नहीं है। पूजा का बचा हुआ तिलकुट्टा छीके में पड़ा है, वही खा लो। ठीक है साहब। गणेश जी तिलकुट्टा खाने लगे। तिलकुट्टा खाने के बाद गणेश जी बोले, धोने मारी पाटे मारी निपटाई लगी है, कहाँ निपटे? निपटाई लगी मतलब मौसम बन गया है, फ्रेश होना है। गणेश जी ने उसे कहा कि भाई फ्रेश होना है, बताओ, खाना तो तुमने खिला दिया, अब फ्रेश होने कहाँ जाऊं? अब देवरानी उससे बोली, गणेश जी से बोली, ये पड़ा है घर, पूरा घर है, जहाँ तुम्हारी इच्छा हो वहां निपट लो, जहाँ इच्छा हो वहीं। ठीक। गणेश जी बोले, वाह ठीक है साहब, निपट लिए। अब उससे पूछे, अब पोछू कहाँ ये बता, धोऊं कहाँ, धोने के लिए कोई जगह, निपट तो लिया। अब देवरानी को बहुत गुस्सा आया, कब के तंग करे जा रहे हो? तो गणेश जी से बोली, मेरे सर पे पोछो, और कहाँ पोछोगे? गुस्से में आदमी बोलता है मेरे सर पे दे मार, मेरे सर से पोंछ ले। तो देवरानी ने गणेश जी से बोला, मेरे सर पे पोंछ लो, और कहाँ। अब सुबह देवरानी जब उठी तो ये देखकर हैरान रह गई कि पूरा घर हीरे मोतियों से जगमगा रहा। सिर पर जहां बिंदायक जी ने पोछनी करी वहां पर हीरे के टीके और बिंदी जगमगा रहे हैं। ठीक है साहब, अब तो देवरानी रईस हो गई, अमीर हो गई। उस दिन देवरानी जेठानी के काम करने नहीं गई। तो जेठानी बड़ी देर तक राह देखने लगी। बड़ी देर तक राह देखने के बाद जेठानी के बच्चों ने देवरानी को बुलाने के लिए भेजा। जेठानी ने सोचा कल खाना नहीं दिया इसलिए शायद देवरानी बुरा मान गई है, तो बच्चे बुलाने गए और बोले, चाची चाची चलो, माँ ने बुलाया है, सारा काम पड़ा है, खाना भी बनाना है। दुनिया में चाहे कोई मौका चूक जाए पर देवरानी जेठानी आपस में कहने का मौका नहीं छोड़ती है। तो देवरानी ने बच्चों से कहा, बेटा बहुत दिन तेरी माँ के यहाँ काम कर लिया, अब तुम अपनी माँ को ही मेरे यहाँ काम पर भेज दो। ठीक है, जाओ बोल दो अपनी माँ को जाकर। बच्चों ने घर जाकर अपनी माँ को बताया कि चाची का तो पूरा घर हीरे मोतियों से जगमगा रहा है और अब उन्हें काम करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ऐसा सुनते ही जेठानी जल भुन गई, दौड़ती हुई देवरानी के पास आई और पूछा, यह सब कैसे हुआ? तुम्हारे पास इतना पैसा, इतना धन, इतने हीरे जवाहरात कहाँ से आए? तो देवरानी ने उसके साथ जो भी घटना घटित हुई सारी उसे कह डाली। बेचारी देवरानी सीधी सादी थी, उसने सारी कहानी उसे बता दी। घर लौटकर जेठानी अपने पति से कहती है, मुझे धोने से मारो, पीटो मुझे, जोर जोर से पाटे से मारो। उसका पति बोला कि भली मानस, मैंने कभी तुम पर हाथ नहीं उठाया, तुम्हें कभी धोने पाटे से कैसे मार सकता हूं? पर वह नहीं मानी, जिद करने लगी। मजबूरन उसके पति को यानी जेठ को उसे मारना पड़ा। दबा के उसने मारा, सारी कसर निकाल ली और ढेर सारा घी डालकर उसने चूरमा बनाया और छींके पर रखकर रोते रोते सो गई, नाटक करती हुई। रात को चौथ विनायक जी सपने में आए, कहने लगे, भूख लगी है, उठो, बताओ मैं क्या खाऊं। जेठानी ने कहा, हे गणेश जी महाराज, मेरी देवरानी के यहाँ तो आपने सूखा चुंटी भर तिलकुट्टा खाया था, मैंने तो झड़ते झड़ते घी का चूरमा बनाया है आपके लिए, छींके में रखा है, फल और मेवे भी रखे हैं, खा लो जो मर्जी हो। गणेश जी बोले, ठीक है साहब, खा लेते हैं। खा लिया गणेश जी ने। अब बोले, अब निपटे कहाँ? जेठानी बोली, उसके यहाँ तो टूटी फूटी झोपड़ी थी, मेरे यहाँ तो कंचन के महल हैं, जहाँ चाहे निपट लो, जहाँ आपकी इच्छा हो। फिर गणेश जी ने, ठीक है भाई निपट लेते हैं। फिर गणेश जी ने पूछा, अब पोछू कहाँ, पोछने की जगह बता भाई। तो जेठानी बोली, मेरे ललाट पर बड़ी सी बिंदी लगाकर पोंछ लो। dhan की भूखी जेठानी सुबह सुबह जल्दी उठ गई। सोचा घर हीरे जवाहरात से भर चुका होगा, पर देखा तो पूरे घर में गंदगी फैली हुई थी, बदबू आ रही थी, तेज भयानक बदबू आ रही थी। उसके सिर पर भी बहुत सी गंदगी लगी हुई थी। तो उसने कहा, हे गणेश जी महाराज, ये आपने क्या किया? मुझसे रूठे और देवरानी पर टूटे, ऐसा क्यों? जेठानी ने घर की सफाई करने की बहुत कोशिश करी, परंतु जितना सफाई करती उतनी ज्यादा गंदगी फैलती जाती, गंदगी के ढेर लग गए। अब जेठानी के पति को जब मालूम चला तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसने बोला, तेरे पास इतना सब कुछ था भली मानस, फिर भी तेरा मन नहीं भरा, इतना सब कुछ होते हुए भी तू लालची हो गई। परेशान होकर चौथ के विनायक जी से मदद की विनती करने लगी। विनायक जी ने कहा, देवरानी से जलन के कारण तूने जो यह किया है यह उसी का फल है। अब तू उसे भुगत। अब तू अपने घर में से, अपने dhan में से आधा dhan उसे देगी, तभी ये गंदगी साफ होगी। उसने आधा dhan बांट दिया, किंतु मोहरों की एक हांडी चूल्हे के नीचे गाड़ रखी थी। उसने सोचा किसी को क्या पता चलेगा, और उसने उस dhan को बांटा नहीं। फिर लालच आ गया। उसने कहा, हे चौथ विनायक जी, अब तो अपना यह बिखराव समेट लो। वे बोले, पहले चूल्हे के नीचे गड़ी हुई मोहरों की हांडी सहित ताक में रखी हुई दो सुई की भी पाती कर ले भाई, उसे भी बांट ले, उसके बाद में बात करेंगे। इस प्रकार विनायक जी ने सुई जैसी चीज का भी बंटवारा करवाकर अपनी माया समेटी। तो है गणेश जी महाराज, जैसी आपने देवरानी पर कृपा करी वैसी सब पर करना। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को, हुंकारा भरने वाले को, इस वीडियो को देखने वाले को, इस चैनल को सब्सक्राइब करने वाले को, इस कहानी को, इस वीडियो को लाइक करने वाले को, सब पर अपनी कृपा करना। किंतु जेठानी को जैसी सजा दी वैसी किसी को मत देना महाराज। बोलो गणेश जी महाराज की जय, बोलो चौथ माता की जय। तो दोस्तों, यह वीडियो, यह जानकारी, ये कहानी आपको अच्छी लगी हो, यूज़फुल लगी हो तो कृपया लाइक के बटन पर जरूर क्लिक कीजिए। और यदि आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। एक नया वीडियो, एक नई जानकारी लेकर मैं आपका दोस्त Narendra Agarwal फिर मिलूंगा। तब तक के लिए stay healthy, stay happy. Thank you for watching my video. Thanks. जय श्री राम, जय हनुमान।